Hello friends, tricks for all students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video में हम Issues in Twentieth Century World History first के syllabus को देखेंगे। बीसवीं सदी के विश्व इतिहास के मुद्दे फर्स्ट के आज के इस video में हम syllabus को देखेंगे। देखिए दोस्तों, syllabus में थोड़ा सा बदलाव है, इसलिए प्लीज़ इसके syllabus को आप अच्छे से समझ लें ताकि आप अपने एग्ज़ाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर कर सकें। देखिए दोस्तों, इसके वीडियोस के बारे में भी थोड़ी सी बात करेंगे, तो प्लीज़ video को एंड तक जरूर देखना। दोस्तों, आपको इस सब्जेक्ट में टोटल पाँच यूनिट्स पढ़नी है। जो पहले यूनिट्स है वो है अवधारणा और परिभाषा, विश्व इतिहास क्या है। आपको विश्व इतिहास की परिभाषा पढ़नी है, अवधारणाएँ पढ़नी है। देखो, जो विश्व इतिहास रहा है बीस बीसवीं शताब्दी का, वो कैसा रहा है, आपको इसमें वो पढ़ना है, उसकी परिभाषाएँ पढ़नी है। कुछ अवधारणाएँ जैसे कि पूंजीवादी हो गई, समाजवादी, जो अवधारणाएँ पनपी हैं इस समय, जो बीसवीं शताब्दी में जो अवधारणाएँ मतलब स्थापित हुई हैं, इनको थोड़ा सा पढ़ना है। देखिए, जो फर्स्ट यूनिट है वो थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, हो सकता है कि ये टॉपिक आपको क्लियर ना हो पाए, इसलिए फर्स्ट यूनिट में आप कंफ्यूज होकर मत रह जाना। जो आगे की यूनिट्स हैं उन पर आपको ज़्यादा ध्यान देना है। फर्स्ट फर्स्ट जो फर्स्ट यूनिट्स है उसमें बस आप हल्का हल्का समझिए कि विश्व इतिहास क्या है। और मैं अगर आपको कुछ शब्द में बताऊं तो विश्व इतिहास यही है कि विश्व इतिहास में हम देखते हैं बीसवीं शताब्दी बीसवीं सदी में कि जो प्रथम विश्व युद्ध था वो हुआ था, राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी, रूसी क्रांति हुई थी। जो ऊपर की जो यूनिट वन है वो नीचे की चीज़ों को ही एक, एक तरह से बता रही है आपको शॉर्ट में। अब अगर बात करें यूनिट टू की तो बहुत इंपॉर्टेंट है प्रथम विश्व युद्ध। आपको इसमें प्रथम विश्व युद्ध के बारे में पढ़ना है। प्रथम विश्व युद्ध के किस कॉन्टेक्स्ट में पढ़ना है आपको, इसमें यूरोप में जो युद्ध हुआ था और उसकी दुनिया पर क्या परिणाम निकले थे, क्या प्रभाव पड़ा था, आपको ये सारी चीज़ें करनी है। देखो दोस्तों, जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था तो उसके कई सारे कारण थे, कई सारे परिणाम थे, इनको आपको कवर करना है। इसने बस लिखा है यूरोप और दुनिया में परिणाम, इसका मतलब है कि आपको फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को पढ़ना है कि आखिर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर क्यों हुआ और उसके क्या रिजल्ट निकले। तो देखो, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के कारण यही हुआ कि जो यूरोपीय देश थे उनकी अर्थव्यवस्था कमज़ोर हो गई, वो सामाजिक आर्थिक रूप से प्रभावित हुए और अमेरिका एक विश्व शक्ति के रूप में सामने आया। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद हमने देखा कि अमेरिका एक शक्तिशाली देश के रूप में सामने आ गया। क्यों? क्योंकि अब वही एक देश था जिसकी अर्थव्यवस्था को आँच नहीं आई थी, जो जिसकी अर्थव्यवस्था कमज़ोर नहीं हुई थी। इसके बाद अगर हम बात करें इसी यूनिट टू के सेकंड पार्ट में, तो आपको राष्ट्र संघ के बारे में पढ़ना है। देखो, राष्ट्र संघ एक संस्था थी जो कि पूरे विश्व में शांति व्यवस्था स्थापित करने के लिए बनाई गई थी प्रथम विश्व युद्ध के बाद। क्यों बनी थी? क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद कोई ऐसा वर्ल्ड वॉर ना हो, इसलिए इसको बनाया गया था। बट राष्ट्र संघ खत्म हो गया क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ और राष्ट्र संघ खत्म हो गया। आप राष्ट्र संघ की तुलना यूएन से भी थोड़ी सी कर सकते हैं। आज के टाइम पे यूनाइटेड नेशन है ना, तो पहले राष्ट्र संघ बनाया गया था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद, तो आपको उसको पढ़ना है।
जो यूनिट थर्ड है उसमें आपको रूसी क्रांति को पढ़ना है। रूसी क्रांति पता है ना, 1917 में रूस में क्रांति हुई थी, जिसके कारण जो वहाँ का राजा था, जार था, जिसे जार कहते हैं वहाँ के राजा को, तो उसको गद्दी से हटा दिया गया था। ये एक बहुत ही खूनी क्रांति थी, इसके बारे में आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। और इसी के यूनिट थ्री में ही आपको पढ़ना है कि यूएसएसआर का गठन किस तरह से हुआ। इसमें, इसके साथ ही आपको इसमें समाजवाद और कम्युनिस्ट इंटरनेशनल की भूमिका पर बहस, मतलब देखो समाजवाद को आपको इसमें पढ़ना है और जो कम्युनिस्ट है, कम्युनिस्ट जो नियम रहा है, इस पर क्या बहस होती रही है, इसको आपको पढ़ना है। इसके अलावा यूनिट फोर में आपको फांसीवाद और नाजीवाद के बारे में पढ़ना है। देखिए दोस्तों, ये जो विचारधाराएं थी जर्मनी जापान में ये विचारधाराएं पैदा हुई थी, देखो फांसीवादी, नारीवादी, तानाशाही विचारधाराएं हैं जिन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध को बढ़ावा दिया। द्वितीय विश्व युद्ध माना जाता है कि इन विचारधाराओं के कारण ही हुआ। जर्मनी जापान में ये विचारधाराएं प्रचलित थी, इटली में प्रचलित थी, तो इनकी एक अहम भूमिका थी। बट आपको जर्मनी और जापान के कॉन्टेक्स्ट में इन विचारधाराओं को पढ़ना है। इसके अलावा जो यूनिट फाइव है उसमें आपको आधुनिकता, अधिकार और लोकतंत्र पढ़ना है। इस यूनिट में आपको पहला पढ़ना, पहले पढ़ना है मताधिकार आंदोलन। इंग्लैंड में जो मताधिकार के लिए, वोटिंग राइट्स के लिए जो आंदोलन हुए उनके बारे में आपको डिटेल में पढ़ना है। इसके अलावा इंडोनेशिया में उपनिवेश विरोधी कॉलोनियल, कॉलोनियलिज्म के विरुद्ध में जो संघर्ष आंदोलन हुए थे, जो संघर्ष किया गया था इंडोनेशिया के द्वारा, उसको पढ़ना है। इसके बाद इसी में आपको संयुक्त राष्ट्र का गठन के बारे में पढ़ना है कि संयुक्त राष्ट्र यूएन का गठन किस तरह से हुआ। और इसके साथ ही आपको आर्ट एंड पॉलिटिक्स यानी कि कला और राजनीति के बारे में इसमें आपको पढ़ना है। जब वीडियोस बनेंगी तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा कि इसमें क्या पढ़ना है आपको। तो I hope दोस्तों, उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ में आया होगा कि किस यूनिट में आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी हैं। जहाँ तक वीडियोस की बात है तो दोस्तों मैं कोशिश करूँगा कि मैं इन सभी टॉपिक्स पर वीडियोस बना दूँ और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बार comment करके मुझे मोटिवेट ज़रूर कीजिए ताकि मैं इन सभी टॉपिक्स पर आपके लिए एक अच्छा एक इंफॉर्मेटिव video बना सकूँ आपके syllabus के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों फ़िलहाल आज की इस video में इतना ही, और अगर आपको video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। Thank you.